हेलो फ्रेंड, यह वीडियो मैं इसीलिए बना रहा हूँ कि सुबह से मेरे पास 100-200 से ज़्यादा मैसेजेस आ चुके हैं, खास करके rpsc वालों के लिए, कुछ जो railway technician sorry ALP loco pilot का एग्ज़ाम दे रहे हैं उन स्टूडेंट के भी, और सब इतने परेशान हैं कि मैं क्या बताऊं। मुझे भी नींद नहीं आ रही थी तो मुझे कुछ समझ में नहीं आया, तो मैं सोचा आपके साथ शेयर करूं इसे। आप प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करो स्टूडेंट के बीच में। इतनी संवेदनहीन सरकार हो गई है कि कुछ कहा नहीं जा सकता। मतलब एक एक खबर है उनको, स्टूडेंट कितना परेशान है। एक दो नहीं, 5 लाख फॉर्म तो सीधा सीधा rpsc में गया है, ठीक है। और रेलवे में तो समझो ही नहीं कितना फॉर्म गया होगा, पता नहीं 10 लाख 20 लाख कितने फॉर्म गए हैं। तो इतने स्टूडेंट, देश के इतने स्टूडेंट परेशान हैं आज, और इनके सुनने वाला कोई नहीं है। मतलब हद हो गई, हद हो गई संवेदनहीनता की। rpsc और आरआरबी, मैंने दोनों ने क्या बताऊं मैं। पहले अगर rpsc की बात करें तो लग रहा था कि एग्ज़ाम आगे बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, ठीक है। इस चक्कर में स्टूडेंट के बहुत सारे दिन खराब हो गए। जब पता चला कि ठीक है एग्जामिनेशन उसी डेट को होना है, 5 तारीख को नहीं बढ़ेगा, तो फिर एडमिट कार्ड कब आएगा, उस चक्कर में 2-3 दिन निकल गया। और जब एडमिट कार्ड आया तो आधे से ज़्यादा ने सर पकड़ के बैठ गए, आधे से ज़्यादा स्टूडेंट सर पकड़ के बैठ गया। क्यों? क्योंकि सेंटर इधर का उधर। आपको पता है कि खास करके दिल्ली से बहुत सारी बसें जाती हैं राजस्थान के लिए, बहुत सारी बसें जाती हैं, ठीक है। स्टूडेंट यहाँ से बस का टिकट पहले ही रिजर्व कर लेता है। बहुत सारे स्टूडेंट ने ट्रेन की टिकट बुक कर ली थी, होटल बुक कर लिया था। अब मान लो जयपुर सेंटर डाला और उन्होंने होटल बुक कर लिया, अब होटल वाले पैसे रिटर्न करेंगे? बस वाले, ट्रेन स्टेशन, रेलवे स्टेशन उनका पैसा रिटर्न करेगा? नहीं करेगा। और से अब फिर से मान लो जिसका जयपुर है, अब वो उदयपुर चला गया सेंटर, अब उदयपुर में वो कुछ नहीं जानता, अब सीधा उदयपुर उसको जाना होगा, सारा अरेंजमेंट करना होगा, जाने में कितनी दिक्कत होगी, वहाँ रहने के लिए कहाँ जगह मिलेगा नहीं मिलेगा, और किसी तरह से लड़के तो मैनेज कर भी लेंगे, लड़कियों के बारे में क्या, लड़कियों के बारे में क्या, कम से कम ये होता कि लड़कों का सेंटर वो इधर उधर करते, लड़कियों का एटलीस्ट जो उन्होंने फॉर्म भरा था कम से कम वहाँ छोड़ देते, तो उनको तो एटलीस्ट तकलीफ नहीं होती। अब लड़कियाँ कहाँ कहाँ जाएंगी, फिर से वो अरेंजमेंट कैसे करेंगी, ये गवर्नमेंट को नहीं पता है। इसी तरह से असिस्टेंट लोको पायलट वाले एग्जाम में जैसे ही एडमिट कार्ड आया, पूरा मतलब समझो कि इंडिया में बवाल मच गया, इंडिया, इंडिया स्तर पे बवाल मच गया, खास करके नॉर्थ इंडिया में, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान, मतलब इसके स्टूडेंट को तो इतना दूर दूर फेंका है कि वो जाने के कुछ मतलब आधे क्या, हम मुझे लगता है 60% लोग तो जाएंगे ही नहीं।
और स्टूडेंट को दोनों तरफ से घाटा है। अगर वो नहीं जाते हैं तो गवर्नमेंट चार सौ रुपये लौटाएगी नहीं, जो उन्होंने एक्स्ट्रा फॉर्म भरवाते समय लिया था। क्यों लिया था ये तो पहली बात पता ही नहीं चला। ठीक है, आपने ले भी लिया, ठीक है, तो आप मतलब सोच लो कि आपने फॉर्म भरता भराते समय ले लिया, अब वो स्टूडेंट नहीं जाएगा तो वो पैसा उनको वापस नहीं होगा। दूसरा, अगर स्टूडेंट जाता भी है तो उसको दो तीन हज़ार रुपये कम से कम खर्च हो जाने हैं। अब एक स्टूडेंट जो एक नौकरी के लिए दर दर भटक रहा है, वो दो तीन हज़ार रुपये कैसे खर्च करेगा? वो इतने स्ट्रेस में जब एग्ज़ाम देने जाएगा तो कैसे अच्छा से एग्ज़ाम दे पाएगा? तो बहुत सारी बातें हैं, ये कैसे गवर्नमेंट कैसे नहीं समझती है, ये समझ में नहीं आता, या सुनना नहीं चाहती है। अभी rpsc का एग्ज़ाम बिल्कुल ईगो पे लेके वसुंधरा राजे की गवर्नमेंट ने बिल्कुल ईगो पे ले लिया इस एग्ज़ाम को और वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही है। एडमिट कार्ड में आपने देख लिया कितना एरर है, अब पता नहीं क्वेश्चन पेपर में क्या क्या होगा। एक तो स्टूडेंट एग्ज़ाम देने जाता है, अभी सेंटर चेंज हो गया, दूसरा डर लगता होगा कहीं पेपर लीक ना हो जाए, कोई बेईमानी ना हो जाए। तो मतलब कुछ कहा ही नहीं जा सकता कि क्या कहा। इतना मुश्किल होता है कि स्टूडेंट के लिए कोई भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करना। लोग बहुत ही आसानी से कह देते हैं कि अरे निकाल लिया, निकाल लिया, उसके पहले कितना मैंने क्या क्या चीज़ झेलना पड़ता है कैंडिडेट समझ सकता है। और ख़ास करके लोको पायलट में ऑनलाइन एग्ज़ाम ले रहे हैं, और ऑनलाइन एग्ज़ाम लेने के लिए देने के लिए कोई दो हज़ार ढाई हज़ार किलोमीटर दूर जाएगा तो ये कौन सा ऑनलाइन एग्ज़ाम और कौन सा डिजिटल इंडिया, मेरे तो समझ में ही नहीं आ रहा। लेकिन कर भी क्या सकते हो, एग्ज़ाम तो देना है। इसी अव्यवस्था से लड़के इस व्यवस्था का पार्ट बनना है तो लड़ना तो पड़ेगा ही, आगे बढ़ना भी है। मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, खास करके जो राजस्थान एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, बहुत लोगों का लड़के लड़कियों का सेंटर चेंज हुआ है, ठीक है, तो आप बहुत सारे आउट मतलब आउटसाइडर हैं, मतलब राजस्थान स्टेट के नहीं हैं जो एग्ज़ाम देने जाएंगे, उनको खास करके ज़्यादा तकलीफ होगी, क्योंकि वो वहाँ किसी को जानते नहीं होंगे, कहाँ रहेंगे, क्या हो, मैंने कहाँ रिकमेंडेशन, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएगी। तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो भी खास करके इस वीडियो को सुन रहे हैं, राजस्थान के हैं, अगर कोई आपसे हेल्प ले तो प्लीज़ हेल्प करो, ठीक है। मैसेज कोई करे अगर इस वीडियो के नीचे कहीं का एड्रेस पूछे या कहाँ रहना है, कुछ ऐसा पूछे, उस टाउन के बारे में जानकारी चाहे, तो प्लीज़ उसे ईमानदारी से प्रॉपर जानकारी दो आप, ठीक है। ये मेरा रिक्वेस्ट है। हम लोग एक परिवार की तरह हैं, एक दूसरे का सहारा बन के अगर आगे बढ़ें। मैंने एक वीडियो डाल, एक इमेज लिया था, ठीक है, हाँ ये था, अगर हम लोग मतलब एक दूसरे का हाथ पकड़ के एक दूसरे का सहारा बन के आगे चलें तो बहुत सारी दिक्कतें कम हो जाएंगे। उम्मीद है आप लोग मेरी बात समझ रहे होंगे। बस यही रिक्वेस्ट है कि जो लोग दूर जा रहे हैं एग्ज़ाम देने, जो उस जगह को नहीं जानते हैं, उनको जहाँ तक हो सके आप हेल्प करें प्लीज़, और इस वीडियो को शेयर करें जितना हो सके। इतनी देर तक मेरी बातों को सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।